हेलो फ्रेंड, स्वागत है आपका इस यूट्यूब चैनल में। दोस्तों आज की वीडियो आपके लिए बेहद ही इंटरेस्टिंग होने वाली है, क्योंकि दोस्तों आज मैं आपके लिए लेकर आया हूं एक नया practice set जो कि आपके यूपी TGT PGT एग्जाम के लिए बेहद ही इंपॉर्टेंट है। यहां पर दोस्तों मैं आपको बता दूं कि आपका जो एग्ज़ाम है बहुत ही जल्द होने वाला है, इसलिए दोस्तों अपनी तैयारी को थोड़ा सा और बढ़ा दीजिए और जितने practice set आप सॉल्व कर सकें उतने सॉल्व करने की कोशिश कीजिए, क्योंकि practice set ही एक आपका ऐसा विकल्प है जो कि आपको सफल कर सकता है। तो आइए दोस्तों शुरू करते हैं आज का सबसे पहला सवाल। तो सबसे पहला सवाल है, निम्नलिखित में से किस शब्द में उपसर्ग है? तो यहाँ पर दोस्तों आपको इसके चार ऑप्शन दे रखे हैं और इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा पराजय। आपका ऑप्शन नंबर बी क्या हो जाएगा, बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। यहाँ पर दोस्तों मैं आपसे एक गुजारिश करना चाहूँगा कि अगर आपने चैनल को अभी सब्सक्राइब नहीं किया, सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन दबा दीजिए, जिससे कि दोस्तों आपको मेरे वीडियो का डेली नोटिफिकेशन मिलता रहे। यहाँ पर दोस्तों मैं आपको एक practice set डेली कराता हूँ, जिससे कि दोस्तों हम लगभग 40 से 50 practice set कर सकें। हमारा अगला क्वेश्चन है, अकाल पुरुष गांधी किसने इस जीवनी की रचना की है? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए जैनेन्द्र। यहाँ पर दोस्तों आप अपने क्वेश्चंस के आंसर को मैच करते रहिएगा और कमेंट बॉक्स में अपने आंसर को देते रहिएगा। हमारा अगला क्वेश्चन है, साई में धूप काव्य कृति के रचयिता हैं। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा option number B Dushyant Kumar. बढ़ते हैं अपने अगले सवाल की तरफ, किस कवि को अभिनव जयदेव नाम से जाना जाता है? तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए विद्यापति को जाना जाता है। बढ़ते हैं अपने अगले सवाल की तरफ, उपदेश रसायन के रचयिता कौन है? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा जिनदत्त सूरी। इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? जिनदत्त सूरी हो जाएगा। हमारा अगला क्वेश्चन है, हिंदी साहित्य के इतिहास ग्रंथ हिंदी साहित्य विमर्श के लेखक कौन हैं? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा पदमलाल पुन्नालाल बख्शी। हमारा अगला क्वेश्चन है, पराधीन सपने हु सुख नाही पंक्ति किसने लिखी है? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी तुलसीदास ने लिखी है। यहाँ पर दोस्तों अगर आपको किसी भी सवाल का जवाब गलत लगता है तो आप उसे कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिएगा, जिससे कि दोस्तों मैं उस सवाल के जवाब को यहाँ पर संशोधित कर सकूं। हमारा अगला क्वेश्चन है, गोकुलनाथ की रचना का नाम क्या है? तो यहाँ पर इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए चौरासी वैष्णव की वार्ता। यहाँ पर दोस्तों आपको याद रखना है कि जो गोकुलनाथ हैं उन्होंने किसकी रचना की है? चौरासी वैष्णव की वार्ता की रचना की है। हमारा अगला क्वेश्चन है, सन उन्नीस सौ चौवन में प्रकाशित नई कविता पत्रिका के संपादक कौन थे? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा option number D Jagdish Gupt. हमारा अगला क्वेश्चन है, कविता क्या है निबंध के लेखक कौन हैं? तो इसका आंसर हो जाएगा option number A Ramchandra Shukla.
बढ़ते हैं अपने अगले सवाल की तरफ, जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट है। चांद का मुंह टेढ़ा है कि रचयिता कौन है? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा मुक्तिबोध। हमारा अगला क्वेश्चन है, संघ की राजभाषा हिंदी और लिपि देवनागरी होगी, यह संविधान के किस अनुच्छेद में वर्णित है? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, अनुच्छेद 343 में वर्णित है। हमारा अगला क्वेश्चन है, पंकज शब्द निम्न में से किससे संबंधित है? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, योग रूढ़ शब्द से संबंधित है। बढ़ते हैं अपने अगले सवाल की तरफ। केदारनाथ सिंह किस सप्तक के संकलित कवि हैं? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा तीसरा सप्तक के संकलित कवि हैं। बढ़ते हैं अपने अगले सवाल की तरफ है, और यहाँ पर दोस्तों आपको एक पंक्ति दे रखी है, इस पंक्ति को बड़े ध्यान से पढ़िएगा। और ये पूछा गया है कि ये जो निम्न पंक्ति हैं वो किस प्रसिद्ध लंबी कविता से उद्धत की गई हैं। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, राम की शक्ति पूजा। बढ़ते हैं अपने अगले सवाल की तरफ। हिंदी का पहला समाचार पत्र कब और कहां प्रकाशित हुआ था? तो दोस्तों इस क्वेश्चन का आंसर आपको कमेंट बॉक्स में कमेंट करना है, और अगर आपको इसका आंसर नहीं पता है तो भी आप कमेंट कीजिएगा, मैं इसका आंसर आपको बता दूंगा। हमारा अगला क्वेश्चन है, धन्य भारत भूमि सब रत्नानी की उपजावनी, इस पंक्ति के लेखक कौन हैं? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा बद्री नारायण चौधरी, जिनको दोस्तों प्रेम घन कहा जाता है। हमारा अगला क्वेश्चन है, पंचवटी शब्द में कौन सा समास है? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, द्विगु समास है। बढ़ते हैं अपने अगले सवाल की तरफ। नासकेतोपाख्यान के लेखक कौन हैं? तो यहाँ पर दोस्तों इसका आंसर मैंने आपको कल के practice set में भी बताया था कि नासकेतोपाख्यान के जो लेखक हैं वो हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर ए, सदल मिश्र। बढ़ते हैं अपने अगले सवाल की तरफ। अन्य मनस्क शब्द का आशय क्या है? तो दोस्तों इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा जिसका मन किसी दूसरी ओर हो उसको हम क्या बोलते हैं, अन्य मनस्क बोला जाता है। यहाँ पर आप इसको संशोधित कर लेना, यहाँ पे लिखा हुआ जिस्मा, जिस्मा नहीं है, यहाँ पर है जिसका। हमारा अगला क्वेश्चन है, पहला गिरमिटिया उपन्यास विशेषकर किस पर केंद्रित है? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा option number B, Mahatma Gandhi पर केंद्रित है। बढ़ते हैं अपने अगले सवाल की तरफ। कामयानी में श्रद्धा किसका प्रतीक है? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा हृदय का प्रतीक है। हमारा अगला क्वेश्चन है, दूसरी परंपरा की खोज किस विधा की रचना है? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ये क्या है, एक कहानी है। हमारा अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा नाटक जयशंकर प्रसाद द्वारा रचित नहीं है? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, करबला। हमारा अगला क्वेश्चन है जो कि काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसको बड़े ध्यान से पढ़िएगा।
हिंदी में स्वच्छतावाद का कवि कौन कहा जाता है? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा श्रीधर पाठक को कहा जाता है। यहाँ पर दोस्तों मैं आपको इसको स्पीड से इसलिए करा रहा हूँ कि जिससे कि दोस्तों आप कम समय में अपना पूरा practice set सॉल्व कर लें। अगर दोस्तों आपने मेरे पिछली वीडियो को नहीं देखा है तो उसकी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, आप जाके उन वीडियो को देख सकते हैं, क्योंकि वो आपके यूपी TGT पीजीटी एग्जाम के लिए बेहद ही इंपॉर्टेंट हैं। यहाँ पर दोस्तों आप वीडियो को पॉज करके अपना आंसर लिख सकते हैं और कमेंट बॉक्स में भी अपना आंसर लिख सकते हो। हमारा अगला क्वेश्चन है, खड़ी बोली हिंदी का प्रथम महाकाव्य कौन सा है? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, प्रिय प्रवास। याद रखना दोस्तों, खड़ी बोली हिंदी का प्रथम महाकाव्य कौन सा है? तो आपका आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर सी, प्रिय प्रवास। बढ़ते हैं अपने अगले सवाल की तरफ, जो कि आपका सत्ताईसवां क्वेश्चन है, द्विवेदी युग के संपूर्णतः प्रतिनिधि कवि कौन है? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा option number C, Maithili Sharan Gupt. हमारा अगला क्वेश्चन है, भारत भारती में किस भावना की रूपरेखा प्रस्तुत की गई है? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, राष्ट्रीय भावना प्रस्तुत की गई है। हमारा अगला क्वेश्चन है, गोबर प्रेमचंद के किस उपन्यास का पात्र है? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, गोदान। बढ़ते हैं अपने अगले सवाल की तरफ। दोस्तों आपको वीडियो में कोई कमी लगती है तो आप यहाँ पर कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं, मेरे को बता सकते हैं कि सर आप वीडियो को इस तरीके से बनाइएगा जिससे कि हम लोगों को फ़ायदा होगा। तो दोस्तों मैं आपको उस तरीके से वीडियो बनाने के लिए तैयार हूँ, आप मेरे को कमेंट कीजिए जिससे कि दोस्तों मेरी गलती का मुझे पता चल सके और आपके लिए मैं अच्छी से अच्छी वीडियो लाने की कोशिश कर सकूं। हमारा अगला क्वेश्चन है, हिंदी नवरत्न के लेखक कौन हैं? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, मिश्र बंधु। हमारा अगला क्वेश्चन है, संपत्ति शास्त्र के लेखक कौन हैं? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा option number B, Mahavir Prasad Dwivedi. बढ़ते हैं अपने अगले सवाल की तरफ, खेत रहना मुहावरे का अर्थ है? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, युद्ध में शहीद होना। बढ़ते हैं अपने अगले सवाल की तरफ, निम्नलिखित में से शुद्ध शब्द कौन सा है? तो दोस्तों इसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में कमेंट करना है। बहुत ही सिंपल और एक साधारण क्वेश्चन आपसे पूछा गया है जिसका आंसर आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करेंगे। हमारा अगला क्वेश्चन है, लोकायतन के रचयिता कौन है? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा option number D, Sumitra Nandan Pant. हमारा अगला क्वेश्चन है, आंसू है। तो दोस्तों इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, मुक्तक काव्य संकलन। बढ़ते हैं अपने अगले सवाल की तरफ, निराला की अंतिम कविता है। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। इसको बड़े ध्यान से याद कीजिएगा, ये क्वेश्चन काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है दोस्तों। हमारा अगला क्वेश्चन है, कला और बूढ़ा चांद के लेखक हैं। तो इसका आंसर हो जाएगा option number B Sumitra Nandan Pant. बढ़ते हैं अपने अगले सवाल की तरफ। महादेवी वर्मा का प्रथम काव्य संकलन है। तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी निहार। हमारा अगला क्वेश्चन है, प्रेमचंद्र की कृति जिसे ब्रिटिश शासन द्वारा जब्त कर लिया गया था वो क्या है? तो दोस्तों इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए सोजे वतन। याद रखना इसको क्या है, ये सोजे वतन है, जो किसकी कृति है? प्रेमचंद्र की कृति है, जिसे ब्रिटिश शासन द्वारा जब्त कर लिया गया था। हमारा अगला क्वेश्चन है, श्री वेंकटेश्वर समाचार प्रकाशित होता था। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा बम्बई से। हमारा अगला क्वेश्चन है, मृगनयनी उपन्यास के रचनाकार कौन हैं? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा option number A Vrindavan Lal Verma. बढ़ते हैं अपने अगले सवाल की तरफ। भूतनाथ उपन्यास के रचनाकार कौन हैं? तो इसका आंसर हो जाएगा option number C Devaki Nandan Khatri. हमारा अगला क्वेश्चन है, नूतन ब्रह्मचारी कौन है? तो दोस्तों यहाँ पर आपको याद रखना है कि आपसे पूछा गया है कि नूतन ब्रह्मचारी क्या है, नाटक है, उपन्यास है या फिर कहानी संग्रह है। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ये क्या है, एक उपन्यास है। बढ़ते हैं अपने अगले सवाल की तरफ। जाति विलास के रचनाकार कौन हैं? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी देव। हमारा अगला क्वेश्चन है, कई चिंतन एवं कला धाराओं का योगदान मिलता है। इसका आंसर क्या हो जाएगा? तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए कृष्ण भक्ति धारा में। हमारा अगला क्वेश्चन है, और यहाँ पर दोस्तों आपको ये क्वेश्चन दे रखा है, नीत प्रति पुण्याई रहे आनन ओज उजास में अलंकार कौन सा है? यहाँ पर आपको एक पंक्ति दे रखी है, क्या पंक्ति है? नित प्रति पुण्योई रहे आनन ओज उजास में कौन सा अलंकार होगा? तो दोस्तों इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी उपमा अलंकार होगा। हमारा अगला क्वेश्चन है, इनकी सी विशुद्ध सरस एवं शक्तिशाली ब्रजभाषा लिखने में और कोई कवि समर्थ नहीं हुआ। आचार्य शुक्ल ने किस कवि के बारे में यह टिप्पणी की थी? तो हमारा आंसर हो जाएगा घनानंद के बारे में यह टिप्पणी की थी। किसने की थी? आचार्य शुक्ल ने की थी। बढ़ते हैं अपने अगले सवाल की तरफ। जगत सच्चाई सार कविता के रचनाकार कौन हैं? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा श्रीधर पाठक। बढ़ते हैं अपने अगले सवाल की तरफ। अर्ध कथानक क्या है? तो दोस्तों इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, ये एक आत्मकथा है। हमारा अगला क्वेश्चन है, यहाँ पर दोस्तों आपको एक पंक्ति दे रखी है, इस पंक्ति को बड़े ध्यान से पढ़िएगा और ये पूछा है कि ये पंक्तियाँ किस कवि की हैं। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए ठाकुर। हमारा अगला क्वेश्चन है, भिखारी दास की रचना है। तो इसका आंसर हो जाएगा काव्य निर्णय। हमारा अगला क्वेश्चन है, फोर्ट विलियम कॉलेज की स्थापना किस वर्ष हुई थी? तो दोस्तों ये क्वेश्चन बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और उम्मीद करता हूँ कि ये इसका आंसर आप लोगों को पता होगा और अगर आपको पता है तो इसका आंसर आप कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिएगा। बढ़ते हैं अपने अगले सवाल की तरफ। स्वच्छतावाद की विशेषता नहीं है, तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, ब्रज भाषा में रचना। हमारा अगला क्वेश्चन है, ध्रुव चरित्र के रचनाकार कौन हैं? तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, नरोत्तम दास। हमारा अगला क्वेश्चन है, कृष्ण गीतावली नामक काव्य कृति के रचनाकार कौन हैं? तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, तुलसीदास। बढ़ते हैं अपने अगले सवाल की तरफ। निम्नलिखित में से पुल्लिंग शब्द कौन सा है? तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, व्यय। हमारा अगला क्वेश्चन है, भाषा योग वासिष्ठ के लेखक कौन हैं? तो इसका आंसर हो जाएगा option number C, Ram Prasad Niranjani. बढ़ते हैं अपने अगले सवाल की तरफ। राहुल जी ने हिंदी भाषा का प्रथम कवि किसे स्वीकार किया है? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, सरहपा को स्वीकार किया है। बढ़ते हैं अपने अगले सवाल की तरफ, जो कि आपका 59वां क्वेश्चन है। यहाँ पर दोस्तों आपको एक पंक्ति दे रखी है और ये पूछा है कि ये किसकी पंक्ति है। तो दोस्तों इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, पद्माकर। हमारा अगला क्वेश्चन है, हिंदी साहित्य के प्रथम काल को आदिकाल किसने नाम दिया है? तो दोस्तों इसका आंसर हो जाएगा option number B, Hazari Prasad Dwivedi ने हिंदी साहित्य के प्रथम काल को आदिकाल कहा है। बढ़ते हैं अपने अगले सवाल की तरफ। दोस्तों आपको इस सवाल में दो सूची दे रखी हैं, पहली सूची में कृति दे रखी है और दूसरी सूची में आपको लेखक के नाम दे रखे हैं और इसका आपको सही मिलान करना है। तो यहाँ पर दोस्तों मैं आपको बता दूं कि इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, दस कुमार रचित किससे संबंधित है? ये आपकी दंडी से संबंधित है। नैषधीय चरित ये किससे संबंधित है? ये श्री हर्ष से संबंधित है। और अगर हम बात करें उत्तर रामचरित ये किससे संबंधित है? तो ये आपके भवभूति से संबंधित है। तो यहाँ पर आपको ये सवाल को याद करना है, अगर याद नहीं है और अगर याद है तो ये बहुत अच्छी बात है। हमारा अगला क्वेश्चन है, यहाँ पर दोस्तों आपसे क्या पूछा है कि भक्ति के स्रोत को दक्षिण से उत्तर भारत में प्रसारित होने के सिद्धांत का समर्थन करने वाले विद्वान कौन हैं? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, आचार्य रामचंद्र शुक्ल। बढ़ते हैं अपने अगले सवाल की तरफ। बीसल देव रासो में किस शैली का प्रयोग किया गया है? तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, गेय का प्रयोग किया गया है। हमारा अगला क्वेश्चन है, मध्यकालीन बोध का स्वरूप के लेखक कौन हैं? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा option number D, Hazari Prasad Dwivedi. बढ़ते हैं अपने अगले सवाल की तरफ। काला जल का कथानक किस समस्या से संबंधित है? तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, सांप्रदायिकता से संबंधित है।
हमारा अगला क्वेश्चन है जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, चौपाई छंद में मात्राओं की संख्या कितनी होती है? तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, सोलह होती है। बढ़ते हैं अपने अगले सवाल की तरफ। निम्नलिखित में से शुद्ध वाक्य को चुनिए। यहाँ पर दोस्तों आपको चार वाक्य दे रखे हैं और इसमें से आपको बताना है कि कौन सा शुद्ध वाक्य होगा। राम रोटी खाया है, राम ने रोटी खाया है, राम ने रोटी खाई है या राम रोटी खा लिया है। तो दोस्तों इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। हमारा अगला क्वेश्चन है, मगध कविता संग्रह के रचनाकार कौन है? तो इसका आंसर हो जाएगा option number B, Shrikant Verma. बढ़ते हैं अपने अगले सवाल की तरफ। निम्नलिखित में से किस कृति के लेखक रामविलास शर्मा हैं? तो दोस्तों इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, भाषा और समाज। हमारा अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस लेखक को ज्ञानपीठ पुरस्कार नहीं मिला है? तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, नागार्जुन को नहीं मिला है, जबकि नरेश मेहता, दिनकर और निर्मल वर्मा को ज्ञानपीठ पुरस्कार प्राप्त हो गया है। बढ़ते हैं अपने अगले सवाल की तरफ। निम्नलिखित में से कौन सा छंद दोहा का विपरीत छंद है? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, इनमें से कोई नहीं। यहाँ पर ध्यान रखना कि जो आपको इसमें ऑप्शन दे रखा है इसमें कोई भी ऑप्शन इसका करेक्ट आंसर नहीं है। बढ़ते हैं अपने अगले सवाल की तरफ। नेताजी कहेन के लेखक कौन हैं? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा option number D, Manohar Shyam Joshi. बढ़ते हैं अपने अगले सवाल की तरफ। ब्रजभाषा है। यहाँ पर दोस्तों आपको चार ऑप्शन दे रखे हैं और इसमें से आपको बताना है कि कौन सी ब्रजभाषा है। तो इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा पश्चिमी हिंदी आपकी क्या है, ब्रजभाषा है। हमारा अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित शब्दों में से शुद्ध शब्द को चुनिएगा। यहाँ पर दोस्तों आपको चार शब्द दे रखे हैं और इसमें आपको शुद्ध शब्द का चयन करना है। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा संन्यास। यह आपका क्या है, बिल्कुल करेक्ट है। बाकी तीनों में क्या है, अशुद्धि है। हमारा अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित उपन्यासों में से प्रेमचंद का अंतिम उपन्यास कौन सा है? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, गोदान। बढ़ते हैं अपने अगले सवाल की तरफ। अनंत का सही संधि विच्छेद क्या होगा? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, अन प्लस अंत। अब यहाँ पर दोस्तों आपको ये बताना है कि ये जो हमारे पास अन प्लस अंत है ये कौन सी संधि है, कौन सी संधि विच्छेद की गई है, इसका नाम आपको कमेंट बॉक्स में कमेंट करना है। बढ़ते हैं अपने अगले सवाल की तरफ। बाल्टी कैसा शब्द है? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, विदेशी शब्द है। हमारा अगला क्वेश्चन है, पद्मावत है। यहाँ पर आपसे पूछा क्या है कि पद्मावत है, तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा एक त्रासदी। क्या है?
एक त्रासदी है। बढ़ते हैं अपने अगले सवाल की तरफ। दोपहर के बाद का समय के लिए निम्नलिखित शब्दों में से कौन सा उपयुक्त है, चिन्हित कीजिए। तो दोस्तों इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी अपरा। हमारा अगला क्वेश्चन है, विनय पत्रिका की भाषा कौन सी है? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए ब्रज भाषा है। हमारा अगला क्वेश्चन है, हिंदी शब्दानुशासन के लेखक कौन हैं? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा option number B Kishori Das Vajpayee. हमारा अगला क्वेश्चन है, रहीम कृत मदनाष्टक की भाषा है। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए खड़ी बोली। बढ़ते हैं अपने अगले सवाल की तरफ। रामचंद्र वर्मा प्रसिद्ध हैं, तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी कोशकार के रूप में। बढ़ते हैं अपने अगले सवाल की तरफ। ध्रुवपद गायन का संबंध किस भाषा से है? तो इसका आंसर हो जाएगा ब्रज भाषा से है, मतलब आपका ऑप्शन नंबर ए क्या हो जाएगा, करेक्ट हो जाएगा। बढ़ते हैं अपने अगले सवाल की तरफ। बरवे नायिका भेद की रचनाकार कौन है? तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। याद रखिएगा इसका आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सी रहीम हो जाएगा। हमारा अगला क्वेश्चन है, छीतर स्वामी किस धारा के कवि हैं? तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी अष्टछाप धारा के कवि हैं। बढ़ते हैं अपने अगले सवाल की तरफ। रीत काल की रीत सिद्ध काव्य धारा के कवि कौन हैं? तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी बिहारी। हमारा अगला क्वेश्चन है, नहुस नाटक के नाटककार हैं। तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए गोपाल चंद्र उर्फ गिरधर दास। हमारा अगला सवाल है, श्री लाल शुक्ल की रचना है। तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी राग दरबारी। बढ़ते हैं अपने अगले सवाल की तरफ। भक्ति काल के किस कवि ने संस्कृत को छोड़कर भी संस्कृत की शास्त्रीय परंपरा का निर्वहन किया है? तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी तुलसीदास। हमारा अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन मार्क्सवादी विचारधारा का आलोचक नहीं है? तो इसका आंसर हो जाएगा option number D Vijay Dev Narayan Shahi. हमारा अगला क्वेश्चन है, निषाद बांसुरी की रचना विधा है। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी ललित निबंध। हमारा अगला क्वेश्चन है, टेढ़े मेढ़े रास्ते के लेखक कौन हैं? तो इसका आंसर हो जाएगा भगवती शरण वर्मा। बढ़ते हैं अपने अगले सवाल की तरफ। इंदुमती कहानी के लेखक कौन हैं? तो इसका आंसर हो जाएगा option number B Kishori Lal Goswami. बढ़ते हैं अपने अगले सवाल की तरफ। हिंदी में शिकार साहित्य के अप्रतिम लेखक कौन है? तो इसका आंसर हो जाएगा option number C Shri Ram Sharma. हमारा अगला क्वेश्चन है, एक बूंद सहसा उछली की रचना विधा है। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी यात्रा व्रत। हमारा अगला क्वेश्चन है, चारू चंद्रलेख के उपन्यासकार कौन हैं? तो इसका आंसर हो जाएगा option number D Hazari Prasad Dwivedi. बढ़ते हैं अपने अगले सवाल की तरफ। गली आगे मुड़ती है के लेखक कौन हैं? तो इसका आंसर हो जाएगा option number B Shiv Prasad Singh. हमारा अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से तार सप्तक में कौन कवि शामिल नहीं था? तो इसका आंसर हो जाएगा option number D Ramdhari Singh Dinkar. हमारा अगला क्वेश्चन है, आधा गांव के लेखक हैं। तो इसका आंसर हो जाएगा option number C Rahi Masoom Raza. हमारा अगला क्वेश्चन है, पाल गोमरा का स्कूटर कहानी के लेखक हैं। तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी उदय प्रकाश। बढ़ते हैं अपने अगले सवाल की तरफ। इनमें से कौन आंचलिक उपन्यासकार है? तो इसका आंसर हो जाएगा option number D Jainendra Kumar. हमारा अगला क्वेश्चन है, नए इलाके में किसकी काव्य कृति है? तो इसका आंसर हो जाएगा अरुण कमल। हमारा अगला क्वेश्चन है, कनुप्रिया के लेखक कौन हैं? तो इसका आंसर हो जाएगा धर्मवीर भारती। बढ़ते हैं अपने अगले सवाल की तरफ। मूल गलती कविता के कवि हैं। तो इसका आंसर हो जाएगा मुक्तिबोध। बढ़ते हैं अपने अगले सवाल की तरफ। बुद्धू का कांटा कहानी के लेखक कौन हैं? तो इसका आंसर हो जाएगा चंद्रधर शर्मा गुलेरी। हमारा अगला क्वेश्चन है, कमल नयन में कौन सा समास है? तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी कर्मधारय समास है। हमारा अगला क्वेश्चन है, हानि लाभ में कौन सा समास है? तो दोस्तों इसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में कमेंट करना है। बढ़ते हैं अपने अगले सवाल की तरफ। ननो मन तेल होगा और न राधा नाचेगी, इसका अर्थ है, इसका अर्थ क्या हो जाएगा? इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी ऐसी शर्त जो पूरी न हो सके। बढ़ते हैं अपने अगले सवाल की तरफ। निम्नलिखित में से लोकोक्ति को चुनिए। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी अधजल गगरी छलकत जाए। हमारा अगला क्वेश्चन है, दुलाई वाली किस विधा की रचना है? तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, ये क्या है, एक कहानी है। हमारा अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा उपन्यास नागार्जुन का नहीं है? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी परती परिकथा। हमारा अगला क्वेश्चन है, जुलूस उपन्यास के लेखक कौन हैं? तो इसका आंसर हो जाएगा option number D Phanishwar Nath Renu. बढ़ते हैं अपने अगले सवाल की तरफ। बकरी नाटक के रचनाकार कौन हैं? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा option number D Sarveshwar Dayal Saxena. हमारा अगला क्वेश्चन है, संस्कृति के चार अध्याय किसकी रचना है? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी दिनकर। बढ़ते हैं अपने अगले सवाल की तरफ। देहाती दुनिया के रचनाकार कौन हैं? तो इसका आंसर हो जाएगा option number C Shiv Pujan Sahay. हमारा अगला क्वेश्चन है, गेहूं और गुलाब की रचना विधा है। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी रेखा चित्र। हमारा अगला क्वेश्चन है, आवारा मसीहा किसकी जीवनी पर आधारित उपन्यास है? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा शरद चंद्र। हमारा अगला क्वेश्चन है, मेरी जीवन यात्रा आत्मकथा है, तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी राहुल की। हमारा अगला क्वेश्चन है, कुआनो नदी कविता संग्रह के कवि हैं, तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा option number D Sarveshwar Dayal Saxena. क्या हो जाएगा इसका आंसर? सर्वेश्वर दयाल सक्सेना। तो आपको यहाँ पे याद रखना है कि कुआनो नदी कविता संग्रह के कवि कौन है? सर्वेश्वर दयाल सक्सेना। बढ़ते हैं अपने अगले सवाल की तरफ। यहाँ पर दोस्तों आपको एक गद्यांश दे रखा है और इससे संबंधित आपको पांच सवालों का जवाब देना है। पहले हम गद्यांश को ध्यान से पढ़ते हैं, उसके बाद एक एक करके इनका आंसर हम देंगे। मनुष्य के लिए कविता इतनी प्रयोजनीय वस्तु है कि संसार की सभ्य असभ्य सभी जातियों में किसी न किसी रूप में पाई जाती है। चाहे इतिहास न हो, विज्ञान न हो, दर्शन न हो, पर कविता का प्रचार अवश्य रहेगा। बात यह है कि मनुष्य ही व्यापारों का ऐसा सघन और जटिल मंडल बांधता चला आ रहा है जिसके भीतर बंधा वह शेष सृष्टि के साथ अपने हृदय का संबंध भूला सा रहता है। इस परिस्थिति में मनुष्य को अपनी मनुष्यता खोने का डर बराबर रहता है। इसी की अंत प्रकृति में मनुष्यता को समय समय पर जगाते रहने के लिए कविता मनुष्य जाति के साथ चली आ रही है और चलती रहेगी। तो ये दोस्तों आपको यहाँ पर एक गद्यांश दे रखा है। अब देखते हैं कि इससे संबंधित कौन-कौन से क्वेश्चंस इसने पूछे हैं। तो सबसे पहला क्वेश्चन इसने पूछा है, कविता मानव का पथ कब प्रशस्त करती है? तो यहाँ पर आपके सामने दो ऑप्शन दे रखे हैं, जब वह सांसारिक बंधनों से मुक्त रहती है, जब वह अपने उद्देश्यों के प्रति सजग रहता है, या फिर जब वह अपनी मनुष्यता को खोने के डर से भयभीत रहता है, या जब उसे अपने देश दुनिया की खबर नहीं रहती है। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। हमारा अगला क्वेश्चन है, वह शेष दृष्टि के साथ अपने हृदय का संबंध भूला सा रहता है, वाक्य में वह शब्द किसके लिए प्रयुक्त हुआ है? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, संपूर्ण मनुष्य जाति के लिए। हमारा अगला क्वेश्चन है, कविता में प्रयोजनीयता के संबंध में कौन सा कथन सत्य है? वह सभी में किसी न किसी रूप में पाई जाती है, उसका प्रचार हर काल में होता रहेगा, वह मनुष्य की अंत प्रकृति में मनुष्यता को जागते रहने का काम करती है, वह सभ्य असभ्य सभी वर्गों से जुड़ी रहती है। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, वह सभ्य असभ्य सभी वर्गों से जुड़ी रहती है। हमारा अगला क्वेश्चन है, इनमें से कौन सा कथन सत्य नहीं है? तो यहाँ पर दोस्तों आपको चार ऑप्शन दे रखे हैं और ये बताना है कि इसमें से कौन सा कथन सत्य नहीं है। तो आपका जो ऑप्शन नंबर सी होगा बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। लेकिन इस क्वेश्चन के अकॉर्डिंग ये क्या हमारे पास सही है और ये कथन अगर हम गद्यांश के अकॉर्डिंग देखें तो गलत दे रखा है। हमारा अगला क्वेश्चन है, मनुष्य को अपनी मनुष्यता खोने के भय से कविता किस प्रकार मुक्ति दिलाएगी? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, मनुष्य की अंत प्रकृति में मनुष्यता जगाकर। तो इस तरीके से दोस्तों मैंने आपको 125 क्वेश्चंस करा दिए हैं और उम्मीद करता हूं कि यहां पर आपने अधिक से अधिक क्वेश्चंस के आंसर सही दिए होंगे। आपने कितने क्वेश्चन का सही जवाब दिया इस, इसको कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइएगा। साथ में अगर दोस्तों आप मेरी वीडियो में कोई भी इंप्रूवमेंट चाहते हो तो आप कमेंट कर सकते हो, मैं उसको इम्प्रूव करने की पूरी पूरी कोशिश करूँगा। Thank you very much दोस्तों।